कितना अच्छा होता ना कि हमें अपने सफेग बालों के लिए कोई ऐसी होम रेमेडिय मिल जाए जिसमें ना तो ज्यादा सामान का भी यूज़ करना हो ना कोई केमिकल का यूज़ करना हो और हमारे बाल हमेशा के लिए नेच्रल ब्लेक हो जाए लोग आपने सोचा और मेहाजिर होगे आपके लिए ऐसी ही होम रेमेडिय लेके जिसमें आपको ना कोई केमिकल का यूज़ करना है ना तो कुल ज्यादा सामान का भी यूज़ करना है सिर्फ एक चीज़ से हम अपने बालों को नेच्रली काला कर सकते हैं वो भी हमेशा के लि लिए का साथ ही हमारी चैनल पर नहीं है कि चैनल को भी सब्सक्राइब करें तो चलिए जान लेते हैं इससे कैसे बनाना है इसके लिए यहां रेका बरतन हमें यहां लोहे का ही चाहिए उसमें हम एक चमश महंदी पाउडर लेंगे आप अपने जितने सफेग बाले उसके हि Sika kaay powderate करेंगे अगर आपके पास Sika kaay powder नहीं है तो आप सिर्फ मेंदी powder का use भी कर सकते हैं और इनको gas पर अच्छी तरह से भून लेंगे आप देख सकते हैं जिसे जिसे हम इसको भूनते जाएंगे विसे ये एक दम black color का होता जाएगा इस तरह से आप उसको तीन से चार मिनिट तक इसे भुनेंगे तो आप देख सकते हैं मेहंदी एक दम ब्लेक कलर की हो गई है देखिए इस तरह से जब मेहंदी और सिका का पाउडर पूरा ब्लेक कलर में कनवर्ट हो जाए तब तक उसे भुन लेना है अगर आप ये पाउडर को स्टोर करके भी रख दे तो आप नेक्स टैम जब आपको बाल काले करने हो तो इसमें से थोड़ा सा पाउडर ले ले और उसमें थोड़ा सा पानी एट कर ले और इसका पेस्ट बना ले और जब इसमें पानी एट करेंगे थोड़ा सा मुश्किल रहेगा इसमें पानी मिक्स होने में लेकिन धीरे धीरे इसमें पानी एकदम अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा और फिर हम उसमें थोड़ा सा पानी एट करेंगे फिर हमें अच्छी तरह से mix कर लेना है और ये पेक को हमें अपने बालों पे लगाना है जहाँ जहाँ white बाल दिख रहे हैं वहाँ आप ये पेक को लगा ले या तो अपने पूरे बालों में भी लगा सकते हैं और इसे एक गंटे के लिए छोड़ दे, एक गंटे के बाद अपने बालों को सिर्फ पानी से वोश करे सेमपो में यहां नहीं करना है क्योंकि हमने इसमें ओइल काम यूज नहीं किया है, सिर्फ पानी से बाल को दोना है फिर आप देख सकते हैं कि आपके बाल इकदम नेचरली ब्लेक हो गए है इसे हमें सब्ता में एक बार यूज करना है, लगातार एक महिना तक यूज करेंगे तो आप देख सकते हैं कि आपके बाल नेचरली ब्लेक हो गए है तो ये थी एकदम आसान सी होम रेमेडि जिससे आप अपने बाल हमेशा के निच्रली ब्लेक कर सकते हैं आपको ये रेमेडि पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेमेडि के साथ तब तक के लिए बाई बाई